Welcome to Maharashtra Engineering Academy applied mathematics important question series का ये लेक्चर नंबर फोर्थ है। लास्ट लेक्चर में हमने INEGRATION BY SUBSTITUTION METHOD उसके न्यूमेरिकल सॉल्व किए थे, वही न्यूमेरिकल आगे कंटिन्यू करेंगे। देखिए INEGRATION BY SUBSTITUTION METHOD most important topic है from the exam point of view. At least आपके तीन या चार न्यूमेरिकल इस टॉपिक के ऊपर आ सकते हैं। INEGRATION BY SUBSTITUTION METHOD, यहाँ पे आपको वैल्यू सब्सटीट्यूट करना होता है। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको डेरिवेटिव का फार्मूला यूज़ करना है, देन ट्रिग्नोमेट्री का फार्मूला यूज़ करना है, देन इंटीग्रेशन का फार्मूला यूज़ करके आपको फाइनल आंसर यहाँ पे शो करना है। तो देखिए, ऐसे ही आपको आगे आने वाले वीडियो के अपडेट्स चाहिए तो अपना जो टेलीग्राम चैनल है MAHARASHTRA ENGINEERING ACADEMY, उसे ज्वाइन कीजिए, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। उसी के साथ आपको MSBTE का syllabus, question paper and solution and directly मुझसे कम्युनिकेट करना है तो अपना जो एप्लीकेशन है महाराष्ट्र ई एकेडमी, एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिए, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। वहाँ पे चैट सेक्शन है, आप डायरेक्टली मुझसे कम्युनिकेट कर सकते हो। तो यहाँ पे न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे, क्वेश्चन नंबर एट का solution, INEGRATION BY SUBSTITUTION METHOD। देखिए क्वेश्चन नंबर एट का सोल्यूशन, तो सबसे पहले जो गिवन दिया है वो राइट डाउन करता हूँ। इवेल्युएट इंटीग्रेशन, देखिए evaluate integration e raise to x x minus one divide by x square sine square e raise to x upon x d x. देखिए यहाँ पे आपको वैल्यू पुटअप करना है सबसे पहले। देखिए यहाँ पे आपका जो डिनोमिनेटर में जो e raise to x upon x है उसे हम लोग टी एज्यूम करेंगे। तो जैसे आप उसे सॉल्व करोगे, डेरिवेटिव सॉल्व करोगे तो आपको न्यूमरेटर का वैल्यू मिलेगा। अगर, अगर आपका प्रैक्टिस अच्छा है तभी आप ऐसे न्यूमेरिकल सब्सटीट्यूशन के न्यूमेरिकल सॉल्व कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पे आपको मालूम होना चाहिए क्या वैल्यू सब्सटीट्यूट करना है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है लास्ट जो दो न्यूमेरिकल सॉल्व किए थे और ए वाले दो न्यूमेरिकल मोस्ट इंपॉर्टेंट है from the exam point of view. तो यहाँ पे देखिए पुट, यहाँ पे वैल्यू पुट करता हूँ, put t is equal to put e raised to x upon x is equal to t, put e raised to x upon x is equal to t। तो इसे डिफरेंशिएट करेंगे, differentiate with respect to x, तो d by dx of e raised to x upon x is equal to d by dx of t। देखिए यहाँ पे आपका, अ, क्वोशंट रूल है, e raised to x upon x, u upon v, derivative का आपका क्वोशंट रूल है। तो यहाँ पे फार्मूला राइट डाउन करता हूँ, d by dx of u upon v। तो आपका फार्मूला है v D by d x of u minus u d by d x of v divide by v का स्क्वायर। देखिए आपका फॉर्मूला है d by d x u upon v. देखिए पहला वाला टर्म आपका हमेशा u होता है, यहाँ पे राइट डाउन करता हूँ, पहला वाला टर्म आपका u होता है और दूसरा वाला टर्म आपका v होता है। देखिए e raise to x upon x, तो सिंपली फॉर्मूला अप्लाई करेंगे। अ, v, v मतलब आपका x, x, x d by d x of u, u मतलब आपका e raise to x then minus sign then u e raise to x d by d x of v, v मतलब आपका x, यहाँ पे x है, डिवाइड बाय v का स्क्वायर मतलब x का square is equal to t, यहाँ पे मल्टीप्लाई होगा तो क्या होगा d t by d x. ये आपका हो गया u upon v, u upon v। तो x आपका यहाँ पे वैसे का वैसा, d by d x of e raise to x, e raise to x का डेरिवेटिव क्या होता है e raise to x then minus sign e raise to x आपका वैसे का वैसा, d by d x of x, x का डेरिवेटिव आपका क्या होता है वन, एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है वन, यहाँ पे डिवाइड में आपका आएगा x square is equal to d t by d x. देखिए यहाँ पे भी आपका ई रेस टू एक्स है, यहाँ पे भी आपका ई रेस टू एक्स है, तो ई रेस टू एक्स को मैं यहाँ पे कॉमन ले लेता हूँ, तो यहाँ पे आपका क्या बचेगा x minus one divide by x square. देखो डी एक्स को यहाँ पे मल्टीप्लाई करता हूँ, सभी एक्स वाले टर्म एक साइड में लेता हूँ, तो डी एक्स को यहाँ पे मल्टीप्लाई किया is equal to d t. देखिए अगर ई रेस टू एक्स को यहाँ पे ब्रैकेट के अंदर मल्टीप्लाई करता हूँ तो x into e raise to x then minus sign e raise to x into one, तो ये आपका इक्वेशन वन। तो वैल्यू पुट करेंगे इक्वेशन वन में, देखिए डी टी का वैल्यू पुट करेंगे इक्वेशन वन में, तो देखिए put value in equation one, equation one में पुट करेंगे, वैल्यू क्या करेंगे इक्वेशन वन में पुट करेंगे। तो इंटीग्रेशन आई, देखिए ध्यान से देखिए e raise to x x minus one, देखिए e raise to x minus one upon x square, देखिए ध्यान यहाँ पे हाईलाइट करता हूँ एक्स और यहाँ से लेके यहाँ तक, देखिए e raise to x bracket में x minus one upon, sorry यहाँ, यहाँ से हो जाएगा e raise to x bracket में x minus one upon x square d x आपका क्या है डी टी। तो इससे पूरे को रिप्लेस कर देता हूँ, यहाँ पे क्या आएगा आपका d t डिवाइड में साइन स्क्वायर आपका वैसे का वैसा, देखिए साइन स्क्वायर आपका वैसे का वैसा, e raise to x upon x हमने क्या पुट किया है, टी। तो सिंपली यहाँ पे क्या करता हूँ, यहाँ पे वन राइट डाउन करता हूँ, तो यहाँ पे आपका क्या आएगा, डी टी। यहाँ पे क्या आएगा आपका, d t. D t into one क्या होगा, डी टी होगा। देखिए integration of one upon sine square t, कोई स्टैंडर्ड फार्मूला नहीं है integration of one upon sine square t, लेकिन आपका ट्रिग्नोमेट्री का फार्मूला है one upon sine square t, मतलब one upon sine square theta क्या होता है, कोसेक स्क्वायर थीटा होता है। तो यहाँ पे one upon sine square t क्या होगा, cosec square t, cosec square t d t. Then integration, देखिए integration of cosec square t आपका क्या होता है, minus cot t plus c. Then I is equal to minus cot t, मतलब हमने क्या पुट किया था, e raise to x upon x, e raise to x upon x plus c. हो गया आपका फाइनल आंसर, हो गया आपका फाइनल आंसर। देखिए एकदम सिंपल न्यूमेरिकल है, सिंपली यहाँ पे आपको, अ, बेसिक फार्मूला आने चाहिए। Then देखिए नेक्स्ट न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे, अ, क्वेश्चन नंबर नाइन का सोल्यूशन। ये क्वेश्चन नंबर नाइन सेम है यहाँ पे, evaluate integration e raise to x bracket में x minus one upon x square. यहाँ पे क्या है, सिर्फ कॉस स्क्वायर है, यहाँ पे क्या है, कॉस स्क्वायर है, cos square e raise to x upon x d x. तो same put e raise to x upon x same, यहाँ तक आपका सेम प्रोसीजर है। Put value in equation one, तो यहाँ पे देखिए e raise to x bracket में x minus one x square d x, क्या पुट करेंगे, डी टी। तो यहाँ पे आपका क्या आएगा, डी टी आएगा। देखिए यहाँ पे आपका क्या आएगा, डी टी आएगा। Then cos square, यहाँ पे क्या आपका कॉस स्क्वायर, यहाँ पे आपका क्या cos square, e raise to x upon x हमने क्या पुट किया था, टी। तो सिर्फ यहाँ पे क्या करता हूँ, यहाँ पे टी लिख दिया, e raise to x upon x मतलब क्या टी, तो यहाँ पे वन लिखता हूँ, वन। तो डी टी इंटू वन क्या होगा, डी टी होगा, तो इसे वन राइट डाउन करता हूँ। देखिए integration of, uh, cos square t direct standard formula नहीं है, लेकिन ट्रिग्नोमेट्री का आपका फार्मूला है one upon cos square theta. One upon cos square theta आपका क्या होता है, one upon cos square theta आपका क्या होता है, sec square theta, sec square theta, और क्या होता है सेक्स स्क्वायर थीटा। लेकिन यहाँ पे हमारा क्या है, टी है, इसलिए क्या होगा sec square t d t. अभी आपका स्टैंडर्ड फार्मूला अवेलेबल है, integration of sec square t d t आपका स्टैंडर्ड फार्मूला अवेलेबल है इंटीग्रेशन का। Integration of, uh, sec square t d t आपका क्या होता है, tan t plus c, tan t plus c. Integration of, देखिए integration of sec square t d t आपका क्या होता है, tan t plus c, standard formula available है। देखिए सभी आपके स्टैंडर्ड फार्मूला एक्स के फॉर्म में है, शायद यहाँ पे ऐसा होगा integration of sec square x d x होगा, तो यहाँ पे क्या आएगा tan एक्स प्लस सी, लेकिन यहाँ पे टी है इसलिए टी यूज किया है, अल्फाबेट यहाँ पे चेंज हुआ है। Then tan T के बदले हमने क्या यूज किया है, e raise to x upon x plus c, tan e raise to x upon x plus c. हो गया आपका फाइनल आंसर। देखिए एकदम सिंपल न्यूमेरिकल है, सिंपली यहाँ पे आपको वैल्यू पुटअप करना है और न्यूमेरिकल को सॉल्व करना है। और इसमें कुछ भी डाउट रहेगा तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हो। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। साइड में जो बेल आइकॉन बटन है उसे प्रेस कीजिए तो हमारे नेक्स्ट आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। Thank you.